प्रेट्स वेल्कम टू स्टाक मेन चनल इस वीडियो में हम जानने वाले हैं एक आईटी सेक्टर और बीपियो की जो सर्वीसिस प्रोवाइड कराती है उस कंपनी के बारे में अगर इस कंपनी में अभी प्रेजन टाइम पर भी हम इंवेस्ट कर सकते हैं और अगर पास से दस सालों के लिए छोड़ देते हैं तो यह कंपनी जो हमें मल्टी विदर रिटन बनाने का पोटेंशल रखती है हमारे जो स्टॉक मार्केट में जो हैं सबसे बड़े इन्वेस्टर्स राके जुनिन वाला सर हैं उन्होंने भी इस कंपनी के जो है दो करोड से उपर जो शेयर अपने पोट्पोलियो में एड करके रखें उन्हें भी लगता है कि यह कंपनी जो है आने अले टाइम में बह रही है वो भी हम इस वीडियो के एंड में देख लेंगे तो सबसे पहले मार्केट केप देखी है तीन अजार चार्सो उन्साथ करोड का है करेंट प्राइज जो अभी पचास रुपे पर चल रहा है बावन वीक आई बनाये 83.90 रुपीज और बावन वीक लो बनाये 39.20 ड एविडेंट बहुत ही शांदा देती और फेस वेल्यू 10 की कंपनी ये भी बहुत अच्छी बात है बीसी और एनसी दोनों पर लिस्टेड है और डैक्ट एक्विटी रीशो देखें अगर इसका तो एक से काम है ये भी बहुत अच्छा है और प्रमोटर होल्दिक भी बहु कि जितना कैश अमांट पड़ा हुआ उससे कम जो है कंपनी के उपर कर जा है तो फंडामेंटल पैरामेंटर्स में कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है अग देखते हैं इसका क्वाटरली रिजर्ट से देखिए आप डिसेंबर क्वाटर से कंपेर करें तो 985 करोड से जो ह गी 136 करोड से 138 करोड और quarter to quarter देखेंगे आप तो 132 करोड से 138 करोड ओप्रेटिक प्रॉफिट मार्जिन भी 14% का है नेट प्रॉफिट देखिए 98% का कॉंस्टेंट है लेकिन हम quarter to quarter देखें तो 93 करोड से 98 करोड का है तो overall quarterly result देखें तो इस कंपनी का quarterly result अच्छा रहा है quarter to quarter जो है थोड़ा improve कर रही है कंपनी अब इसका profit and loss statement देखें तो sales देखिए 3535 करोड से 3826 करोड का हो चुका है operating profit देखिए 479 करोड से 535 करोड का हो चुका है operating profit margin 13% से 14% का हो चुका है net profit देखिए 327 करोड से 389 करोड का हो चुका है और net profit जो है इसका लगाता 2012 से देखिए 62 करोड, 147 करोड, 113 करोड, 234 करोड, 260 करोड, 327 करोड, 327 करोड तो लगाता जो है company अच्छा perform कर रही है और आने वाले time में ये company जो है बहुत अच्छा return देने का potential रखती है एक इतनी कम value की price में इतने अच्छा fundamental वाली company मिलना रही है, earning per share भी बढ़ा है और dividend भी देना जो है start कर दिया है, और return on equity देखिए 10.42% का है, compound profit जो देखिए 9.62% का है, और sales growth देखिए तो 10.53% का है, उसके बाद देखिए आप balance sheet देखिए इसका result देखिए और भी बढ़ चुका है, 2030 करोड का हो चुका है, और total assets देखिए त 3,666 करोड का हो चुका है, तो company का fundamental देखिए overall तो बहुत ही strong cash flow भी positive है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, company में अगर पैसा लगाओगे तो पैसा बनेगा, लेकिन long term में अच्छा पैसा बनेगा, short term में हो सकता है, गिरावट आजा है इस company में, लेकिन long term में ये company बहुत अच्छा return देने का potential रखती है, company का जो नाम है वो है, first source solution limited, first source solution is engaged in the business of providing customer management services like contact center, transaction processing and debt collection services including revenue cycle management in the healthcare industry, return किस तरीके के दिया हैं, देखिए आप 10 साल में 206 percentage का तो return बना के दिया ही इस company ने, उसके अलावा देखें, PE के इसाब से भी देखें, तो company बहुत ही cheap valuation पर available है, सस्ते में मिल रहा है stock, small cap की company है, debt equity भी कम है, dividend yield भी बहुत श्यांदार है, उसके अलावा इसका share holding pattern भी देखें, तो 3 mutual fund ने पैसा लगा कर रखा है और 107 F20 का पैसा लगा हुआ है, mutual fund ने holding देखें, क्योंकि यह company long term में बहुत अच्छा return देने वाली है, और current price जो अभी 50 रुपे चल रहा है, अगर 200 share भी इस price पर खरीदते हो, आप अगर, तो आपका 10,000 investment होने वाला है, और इस company के अगर 500 share अगर आपके portfolio में होते हैं, तो यह company आपको जो बहुत ही अच्छा return बन आप इस range के अंदर जो है, आपको buy करना है, इसमें, उसके अलावा company की CV देख लेते हैं, तो CV में देखें, तो आप देखिए second number पर आती है, अपनी industries में, उसके अलावा इसका revenue का data देख लिए, customer management से 56.08 परसेंटेज आता है, healthcare से 34.58 परसेंटेज आता है, और collection से 9.3 परसे जो है, इसने dividend दिया था, वो 2001 से जो है, चालू होगी थी, BPO और IT सेक्टर में काम करती है, इसका हम देख लेते हैं, quality देखी, average quality company और valuation अभी फेर चल रहा है, और financial trends भी flat चल रहा है, क्योंकि quarterly result आपने देखा था, 98 करोड का पिछले quarter में भी था, और अभी भी 98 करोड का है, तो हो सकता है, इस company में थोड़ा सा गिरावट आजाया, लेकिन long term में ये company बहुत अच्छा perform करने वाली, और BP और IT services तो हमेशा ही चलने वाली है, और आने वाला जो time भी है, वो digital services का जाधा है, तो इस company का growth होने का potential जो है, बहुत जाधा है, अब देखते हैं, इस company का chart, चा रुपे के आसपास, 100 days का moving average इसका 47.78 था, वहाँ से इसने break किया और एक high लगाया है, इसने 54 रुपी के आसपास, और अभी जो stock मिल रहा है, हमें 50 रुपे पर मिल रहा है, ये है exact 10 days के exponential moving average के, तो यहाँ पर जो है, इसका resistance बन रहा है, 10 days के, जैसे ही ये 10 दिन के moving average को इस त तरीकी की, टच करते हुए नहीं, इस तरीकी की candle बना देगा, उसके बाद जो है, बहुत अच्छा उपर जा सकता है, सबसे पहला जो target रहेगा, वो 55 रुपे कर रहेगा, और 55 रुपे के उपर ये 200 दिन का moving average है, 55.77, इसके उपर अगर इसने इस तरीके की candle बना दी, उसके बाद जो है, ये stock बहुत अच्छा जाने वाला है, क्योंकि stock जो है, इसी range में बहुत ही दिनों से move कर रहा है, और जैसे ही 55.77 के उपर गया, ये stock बहुत अच्छा moment दे सकता है, तो हमें buy किस range में करना है, हमें जो है, इस stock को buy करना है, ये जो हमारा level है, इसका high जो बनाया इसने, मैं आपको बता देता हूँ, high जो बनाया था इसका, चोपन रुपे के आसपास जो बनाया था, तो 54 से लेके 47 तक जब तक आता है, 47 से 50 के बीच, 54 के बीच में जो है, आप जाधा से जाधा quantity add कर सकते हैं, जैसे अभी 50 रुपी का price चल रहा है, तो वहाँ पर आपने 100 quantity add कर ली, अगर by chance नीचे आता है, तो आपको पता है, 100 दिन का moving average है, 47 रुपे के आसपास, तो 47 रुपे के आसपास, फिर आपने 100 quantity add कर ली, तो 200 quantity हो जाएगी, तो इसी तरीके से आप जो है, 54 रुपे से लेके, 47 रुपे के बीच में मैं आपको लिखके बता देता हूँ, बाइंग रेंज, 47 से 54 के बीच में अगर आप ज़ादे से जवादा quantity जो add कर देते हैं, तो आपको जो है, बहुत अच्छा return long term में मिलने वाला है, और उसके बाद जैसे ही ये 55 रुपे से उपर जाए, उसके बाद जो है, अपना investment छोड़ दीजिएगा, 5 से 10 साल के लिए, ये कंपनी जो है, multi-vega return बना के आपको दे सकती है, और आके जुन जुन वाला सर के पास भी 2 करोट शेर से अपने portfolio में जो है, शामिल किये हुए, तो आप देख सकते हैं, कितने जादा quantity में शेर, और आके जुन जुन वाला सर ने बहुत ही अच्छी कंपनी में investment कर रहा है, और ये कंपनी 50 रुपे के price में इतनी अच्छी fundamentally strong कंपनी मिलना बहुत ही मुश्किल होता है, stock market में, cheap valuation के कंपनी तो बहुत साजी होती है, लेकिन उनके fundamentals जो है, जादा strong नहीं होती है, इस कंपनी का valuation भी अच्छ है, और fundamental भी अच्छ है, तो ये कंपनी जो है, बहुत long term में बहुत अच्छा perform करने वाली है, तो आप जो है, इस company के बारे में खुद से भी research करें, और investment करने से पहले जो है, अपने financial advisor से सला, जरूर लें, I hope आपको हमरे ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए, channel को subscribe कीजिए, bell icon पर click क जिससे आपको हमरे आने वाले वीडियो सबसे पहले मिल सकें, और अपने friends को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किजिए, अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होतो हो